त्योहारों का मौसम है और हर तरफ वातावरण में शुद्धता छाई हुई है। चारों ओर खुशी का माहौल है। विघ्नहर्ता, सुखकर्ता, दुखहर्ता, मंगल मूर्ति मोरिया हम सभी के घर आ रहे हैं और गणपति बप्पा की modak जो है ना वो फेवरेट है। तो चलिए इस modak के प्रसाद को हम घर पर बनाते हैं शुद्धता के साथ। तो यहाँ मैंने गैस पे रखा पैन और इसमें डाला चार बड़ा चम्मच घी और इसी के साथ इसमें डालेंगे हम Milk Powder. तो आप कोई सा भी Milk Powder ले सकते हैं। अब इसे हमें फ्राई करना है धीमी आंच पे, क्योंकि ये तुरंत ही जलने लगता है। और तली से चलाते हुए इसे फ्राई करें, थोड़ी देर छूटने से नहीं ये रेडिश हो जाता है। देखिए इस तरह से उसे क्या करें, मिक्स कर लें। अगर लगे जल रहा है ना तो गैस को ऑफ करके फिर इसे चलाएं। तो देखिए इसमें अच्छा ब्राउन कलर आ गया है, हमारा Milk Powder फ्राई हो चुका है। अब इसमें हम ऐड करेंगे दूध। तो मैंने यहाँ एक कप दूध डाला है। दूध डालने के बाद आप गैस के फ्लेम को हाई कर सकते हैं, मगर ध्यान रखें दूध डालने के बाद भी इसे कंटिन्यू चलाते हुए ही सुखाना है, नहीं तो ये जलने लगेगा। तो देखिए ड्राई हो गया है, तो इसमें हमें और दूध ऐड करना होगा ताकि ये सब कुछ आपस में अच्छी तरह से मिक्स हो सके। तो यहाँ मैंने एक कप दूध और लिया है और थोड़ा-थोड़ा करके इसमें मिक्स करूँगी। एक ही बार अगर सारा दूध डाल देंगे तो फिर चलाने में दिक्कत होगी। तो जितना हमने Milk Powder लिया है ना उसका दो गुना हमें दूध लेना है और थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करें। तो हमें दानेदार mawa तैयार करना है, इसलिए हमने इसमें Milk Powder का दो गुना दूध यूज़ किया है। जैसे जैसे फ्राई होगा इसका टेक्सचर और कलर दोनों चेंज होने लगेगा, क्योंकि हमने इसे पहले भुना है तो इसका ब्राउन कलर आएगा। देखिए इस तरह से। तो जब ये पैन को छोड़ने लगे इसका मतलब हमारा mawa तैयार है। अब हम इसे फटाफट प्लेट में ट्रांसफ़र कर देंगे ताकि ये ठंडा हो जाए। ठंडा होने के लिए इसे हम फैला देते हैं बराबर से ताकि ये जल्दी से ठंडा हो जाए। तो मावे का टेक्सचर देख लीजिए, इतना ही हमें ड्राई करना है, ज़्यादा ड्राई नहीं करना है। फैलाने के बाद अब चलिए इसे मीठा करने के लिए हमें चीनी तैयार करनी है। तो नॉर्मल चीनी डालने से टेक्सचर वो नहीं आएगा, तो हमें तैयार करना है तगाड़ कहें, खांड कहें, भूरा कहें, कुछ भी जो भी आप बुलाते हो इसे बुलाएं। और यहाँ एक कप चीनी में मैंने थ्री फोर्थ कप पानी डाला है और इसे मीडियम फ्लेम पे हमें मेल्ट करना है। तो जब चीनी पूरी तरह से मेल्ट हो जाए और बहुत सारे बबल्स आने लगे और इसके किनारे लगे कि ड्राई होकर के वापस से चीनी बन रहे हैं, तो हम अपनी कन्फ्यूज़न को दूर करने के लिए करेंगे क्या कि एक बॉल में पानी लेंगे और उसमें डालेंगे चीनी का मिश्रण। जब ये मिश्रण इकट्ठा हो जाए और एक क्रिस्टल बॉल की तरह तैयार हो जाए, इसका मतलब हमारा तगाड़ बनने के लिए चीनी पूरी तरह से पक चुका है। तो गैस को मैंने अभी धीमा करके रखा है। अब इस वक्त इसमें डालेंगे हम एक चम्मच घी। घी डालने से तगाड़ जो है नरम बनता है और इसके दाने खिले खिले बनते हैं। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद गैस को ऑफ कर देना है हमें और इसे कंटिन्यू चलाते हुए ठंडा करना है। तो इस बात का ध्यान रखिए कि कंटिन्यू चलाना है, अगर छोड़ देंगे तो यह हमारा तगाड़ या भूरा नहीं तैयार होगा, चीनी का पहाड़ बन जाएगा। तो अच्छी तरह से मिक्स करते हुए इसे ठंडा करें। पाँच से सात मिनट में चीनी जो है ठंडी होकर के भूरा या खांड बन जाती है। देखिए इस तरह से। बाई चांस आपने चलाने में थोड़ी कोताही बरत दी और छोटी छोटी गुठलियाँ बन गई हैं तो आप इसे छन्नी से छान लें और जो छोटी छोटी गुठलियाँ हैं उसे ग्राइंडर में ग्राइंड करके भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसे हम रख देते हैं साइड में। तो mawa देखिए ठंडा हो चुका है। तो गरम मावे का हमें यूज़ नहीं करना है, नहीं तो जैसे ही इसमें हम चीनी डालेंगे ये पूरी तरह से मेल्ट कर देगा चीनी को, इसलिए जब ये mawa ठंडा हो जाए तभी हम इसे यूज़ करेंगे। अब इसमें डालेंगे हम एक चौथाई चम्मच इलायची पाउडर और इसे मिक्स करेंगे। मिश्रण को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है ताकि थोड़ा सा स्मूथनेस आ जाए इसमें। बाई चांस mawa अगर थोड़ा ड्राई हो जाए ज़्यादा तो इसमें दूध या पानी का छींटा मारकर थोड़ा नरम कर लें। तो मैंने इसमें आधा कप बूरा डाला है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें तैयार किया हुआ बूरा मिला सकते हैं। ज़्यादा मीठा करना हो तो ज़्यादा मिलाएं और अगर कम करना हो तो कम में मिला सकते हैं। जनरली कुछ लोग ने चीनी को पीस कर भी मिक्स करते हैं, मगर वो टेस्ट नहीं आएगा जो आप तगाड़ यानी चीनी को पकाकर इसमें डालेंगे। तो आप ये बूरा या तगाड़ मार्केट से भी लाकर यूज़ कर सकते हैं, मगर घर में बने हुए की बात ही अलग होती है। तो अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद अब बारी है modak बनाने की। तो modak मोल्ड में हम घी लगा देंगे पहले। तो घी लगाने से modak जो है ना ईज़िली निकल जाएगा और अच्छा सा शेप आएगा। तो घी लगाने के बाद इसमें खूब सारा मिश्रण भर दें इस तरह से। तो दबा दबा करके भरें और ज़्यादा भरें। ज़्यादा भरने के बाद इसे इस तरह से सील कर दें। जो भी एक्स्ट्रा होगा वो आसानी से बाहर आ जाएगा इस तरह से। अब उसे निकाल देना है हमें और पीछे से प्रेस करें ताकि अंदर की तरफ वो सेट हो जाए और जो भी एक्स्ट्रा लगा हो किनारों पर उसे निकाल दें और कस के प्रेस कर दें। प्रेस करने के बाद देखिए ये हमारा modak तैयार है। अगर आपके पास modak मोल्ड नहीं है ना तो आप गोल गोल लड्डू भी बना सकते हैं, क्योंकि modak के साथ लड्डू भी गणपति बप्पा के फेवरेट हैं। तो इस गणपति के शुभ अवसर पर घर पर शुद्धता के साथ modak बनाएं और गणपति बप्पा को भोग लगाएं और उनके आशीर्वाद को पाएं।